वेल दोस्तों, बिग बॉस सीजन 14 से जुड़ी हुई एक और धमाकेदार और एक्स्क्विजिव खबर के साथ एक बार फिर हम आप सबी दर्शकों के सामने हाजिर है दोस्तों, बिग बॉस सीजन 14 की कंटेश्टनें रूबिना दिलायक की सबसे पहली जीत, जी हाँ दोस्तो पहली जीत हो गई है, पहली जीत मिल चुकी है रूबिना दिलायक को और साथी साथ पहली जीत मिलने वाली है रूबिना दिलायक को बीबी पंचायत तास्क में, दरसल में बीबी पंचायत तास्क आने वाले एपिसोड में आने वाला है और साथी साथ इस तास्क की मुख्य बनेंगी कविता कौशिक और साथी साथ कविता कौशिक की वज़े से रूबिना दिलाइक जो है फर्स्ट राउंड में हार जाएंगी और साथी साथ जैस्मिन बसीन को जिता देंगी कविता कौशिक जो भी किचन वाला जो एरिया है उसकी जो विजेता होंगी जैस्मिन बसी लेकिन इसके बाद दूसरा round की खुशना होगी और दूसरे round को जीत लेंगी Rubina Dilaik और साथी साथ Rubina Dilaik के इस जीत से काफे खुश हैं और साथी साथ अपनी धार मार रहे हैं बाकी के सदस्यों पर दरसल में दूसरा round होगा bedroom का round और साती साथ ये जो bedroom बाला जो round है इस bedroom round में अपना पूरी तरह से तरक रखेंगी वितरक रखेंगी जैस्मीन बसीन और साती साथ रूबिना दिलाएक जैस्मीन बसीन पर भारी भड़ते हुए नजर आएंगी बीबी पंचायत तास्क में जो है दो बहनों के बीच में लडाई हो रही है और साती साथ दो बहने है एक तरफ है जैस्मीन दूसरी तरफ है रूबिना दिलाएक और साती साथ दोनों के बीच में बटवारे को लेकर बहुत बड़ा जगडा हो रहा है तीन round में होगा अलग- अलग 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 एरिया दिया जाएगा और साती साथ इस अलग अलग एरिया के तहट कौन सी टीम विजिता होंगी टीम रूबिना विजिता होंगी या पर टीम जैस्मीन विजिता होंगी ये देखने वाली बात होगी दोस्तों लेकिन रूबिना दिलायक ने पहली जीत हास दोस्तों बहुत ही बड़ी खबार निकल कर सामने आ रही थी इसी तरह से रूबिना दिलायक एक कारे की विजेता हो जाती है और साती साथ जो जैस्मिन बसीन है वो एक कारे की विजेता हो जाती है और अंत में जो कारे दिया जाएगा उसके तहटी ये डिसाइड किया कि कैप्टेंसी के लिए कौन-कौन दाविदार बनते हैं लेकिन रूबिना दिलायक के फैंस जो हैं इस बहुत बड़ी जीत से जीत का जश्ट न बना रहे हैं वेल दोस्तों आज के इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही तब तक लिए बने रहे हमारी यूटुब चैनल के विडियो अच्छी लगे तो विडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी ना भूलें